आपने नरेंद्र मोधी जी के इंटर्विव देखें देखें वो जो चमचों माले इंटर्विव हैं देखें नहीं देखें वहाँ पे नरेंद्र मोधी बैठते हैं चार चमचे आयाते हैं देखें आपने उसमें नरेंद्र मोधी अलग-अलग बयान देते हैं उनसे पूछा वो चम्चे ने पूछा मोधी जी हिंदुस्तान में अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं आपकी इस पे क्या राय है नरेंद्र मोधी जी ने 30 सेकंड सोचा पिर कहते हैं क्या मैं सब को गरीब करनू अच्छा देखो कनईया है यहाँ पर अब कभी कभी मेरे से मिलने आता है बात्चीत होती है कभी कभी इंटरनाशनल रिलेशन्स पे बात हो जाती है कभी गरीबी पे बात हो जाती है कनईया में अलग-अलग लेवल की समझ है यह मुनापार की समझ है किसानों की समझ है और इंटरनाशनल लेवल की भी समझ है मगर अगर एक दिन कनईया मुझसे मिलने आए और मुझे कॉन्फिडेंस में लेके सुनो सुनो और मुझे कॉन्फिडेंस में लेके बंद कमरे में कह दे कि राउल जी मैं बाइलोजिकल नहीं हूँ मुझे परमात्मा ने भेजा है तो मैं कनईया से कौऊंगा आज जोड़ के कौऊंगा कहीं नहीं यह बात तु बाहर मत कह दियो गल्ती से भी यह बात बाहर मत कह दियो मगर देश के प्रदान मंत्री चम्चों के सामने इंटर्वियू में खुलके कहते हैं मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ जैसे आप सब हिंदुस्तान के जनता सारे सारे जीव जो बायोलोजिकल है उनको नरेंदर मोदी जी कहते हैं कि भाईया आप सब बायोलोजिकल हो मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मुझे परमात्मा ने उपर से भेजा है मिशन के लिए भेजा है अब अगर भाईया सड़क पर आपको ये कोई कह दे तो आप उसे क्या कहोगे क्या कहोगे उसे कहोगे भाईया माफ करो काम अपना करो हमें अपना काम करने दो और उनके चम्चे क्या कहते हैं वाव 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 क्या पात बोली परमात्मा ने भेजा है प्रधान मंत्री को परमात्मा ने भेजा भाईया कैसा भेजा है कोविट के समय कहता है ठाली बजा दो परमात्मा ने भेजा और कोविट के समय कहते हैं लाशु की धेर पड़ी हैं गंगा में यहाँ पे यमुनापार हजारों लोग हस्पतालों के सामने अंदर नहीं सामने लेट कर आखरी सांस तोड़ रहे हैं और प्रधानमंत्री आते हैं कहते हैं बाई और बेनो नहीं प्रधानमंत्री नहीं जिनको परमात्मा ने भेजा है वो आके कहते हैं बाई और मैंनो मुबाईल फोली लाटी जला दो फिर युवा कहते हैं भाईया हमें रोजगार दीजिए जिसको परमात्मा ने भेज आ है वो कहते हैं भाईया एक काम करो यह जो नालिया होती है इसमें गयास होती है एक पाइप लो उसको नाली में डालो पाइप में से गैस निकलेगी गैस में आग लगाओ और पकोड़े बनाओ भाईया परमात्मा जी आपने कैसा अदमी भेज दिया अच्छा ये जो जो आएं है उपर से जो परमात्मा ने भेजा है अजीब सी बात ये है कि ये सिर्फ वाईस लोगों के लिए काम करते हैं अदानी जी के लिए अंबानी जी के लिए वो जो भी चाहते हैं दो मिनट में मोधी जी कर देते हैं रेलवे चाहिए लेलो पोर्ड चाहिए लेलो इंफरस्ट्रक्चर लेलो अगनीवी बीर स्कीम चाहिए चलो अगनी बीर स्कीम देते हैं जो भी इनको चाहिए देते हैं और गरीब जनता 24 गंटा हाच जोड के कर्जा माफी मांगे सड़क मांगे हस्पताल मांगे शिक्षा मांगे नरेंद्र मोधी बस देखते रहते हैं अजीब सी बात है 16 लाख करोड रुपिया अरब पतियों हम आफ किया है 16 लाख करोड रुपिया आम आदमी समझता ही नहीं कितना है जितना पैसा मन रहेगा मैं हमने एक साल में डाला अगर आप 24 साल का पैसा ले लो उतना इनोंने 22 लोगों का कर्जा माफ किया है किसानों का 24 बार कर्जा माफ करो हर किसान का कर्जा माफ कर दो उतना पैसा इन्होंने 22 लोगों को दिया है और देते जाते हैं देते जाते हैं देते जाते हैं भाईया यमुना पार के बारे में आपने कभी मीडिया वालों को बोलते हुए देखा है आपकी सडके दिखा ही इन्होंने ये जो कच्णा पड़ा हुआ था बाहर ये नोंने दिखाया कभी मगर अंबानी की शादी तो दिखाते है थोड़ी देर में ये भी कहेंगे कि वहिया हमें भी भगवान ने भेजा है तो पहली बात कहता हूँ आपको ये जो अगनी वीर स्कीम है इसको तो हम फाड़ फूर के डस्मिन में फिकने वाले है क्यूंकि ये सेना के खिलाफ स्कीम है देश भक्तों के खिलाफ स्कीम है दो अलग-अलग शहीद त्यार कर रहे है एक को शहीद का दर्जा मिलेगा पेंचिन मिलेगी, कैंटीन मिलेगी परिवार की रक्षा होगी और दूसरे को ना शहीद का दर्जा मिलेगा ना पेंचिन मिलेगी ना सोशल सिक्यूरिटी मिलेगी ना परिवार की रक्षा होगी तो पहला काम हम इसको खतम करने जा रहे हैं ये नरेंद्र मोदी जी लाए सेना नहीं लाई नरेंद्र मोधी जी लाए और इसको हम कतम करेंगे